महराष्ट में जहारखंड में चुनाओ की तारीकों का ऐलान हो गया है तीन तारीक की याद रखिए तेरा, बीस, तेईस दो फेज़स में जहारखंड में चुनाओ होना है कुछ इलाके समवेदशील इलाके होते हैं चोटा राजी क्यासी सीट होने के बावजूद यहां पर दो फेजिस में चुनाव करवाया जा रहा है महराश सबसे दिल्चस्ट चुनाव इस बार होगा महराश के चुनाव का बड़े लंबे समय से इंतजार हो रहा है क्योंकि पिछला टेनियर जो पूरी सरकार का रहा है वो उठा पठक से भरा रहा है जितना पॉलिटिकल ड्रामा हो सकता था वो सब कुछ देखने को मिला महराश में इसमें शुरुआती दोर में ही सरकार का बन जाना अजीत पवार का जाना फिर एकदम से उद्दव ठाकरे का महाविकास अगारी के साथ में चले जाना फिर उसके बाद में शिंदे का तूट कर चले जाना फिर अजीत पवार का साथ में आ जाना इस सब कुछ महराश में इन पिछले बीते पास सालों में होता रहा है बहुत कुछ देखने को मिला यहां पर और मुख्यमंत्री की भूमिका में दिखाई दिये जैस देविन्दर फ महतुपूर्ण दल के तौर पर देखे जाते हैं कांग्रेस बीजेपी अपनी जगे पर है ही आई इस पर बाचीत करते हैं मेरे सियोगी अभी शेक आपको मुंबई से जानकारी देंगे और चुनाव आयोग के दफतर से म्रिगांग प्रभाकर मेरे साथ मौजूद हैं म्रि जीव कुमार और इन में एक महतुपूर्ण सवाल था ट्रेंड्स को लेकर तो मुझे ऐसा लगता है कि चुनाव आयोग बड़ा सतर्क रहता है क्योंकि बहुत बार अभी हाल की राजनीति में तो हमने देखा विपक्ष के निशाने पर जरा-जरा से में चुनाव आयोग आ देता हो कि यह फेसेट चोटे क्योंकि यह गया क्योंकि पहले बार यहरकंड के अंदर पांच फेसेग में चुनाव हुआ महाराश के अंदर पाँच फेस में चुनाव हुआ और अब उसे जो है कंडेंस करके जो है एक फेस में और दो फेस में ही चुनाव रखा गया क्योंकि लोग सबागे चुनाव हुए तो तब सच एलेक्शन कमिशन के उपर ये कारोप लग रहा था कि लंबा लंबा चोड़ा जो है एक कारक्रम बनाया गया है और गर्मी थी और तमाम सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा तो मुझे लगता है कि इलेक्शन कमिशन जिस तरह से हर्याना में चुनाव कर आया है और जहांपे आसानी से चुनाफ कराया जा सकता है क्योंकि डैपलाइमेleिट ओव दि फोर्सिस आसानी से हो सकती है और जो फेसिस हैं उनके बीच में ज्यादा लंबा गैप ना रखा जाए चार दिन का रखा जाया ताकि सहुलियत के हिसाब चुनाव कराया जा सके है पहुंची हो कहा कि तीन दिन की लगाता चुटियां पढ़ रही है जातर वोटर जो है घर के बाहर चले जाएंगे इसलिए आप चुनाव जो है चुटियों के बाद रखेंगे तो इलेक्शन कमीशन ने फिर उसको चुनाव आया उन्हों उसको बदला डेट को बदला और पा के लोग जादा हैं तो वहां पर जो मास मूवमेंट हो का चटकी पूजा के लिए और लोग दस्या बारे तरिक के आसपास लोटेंगे तो शायद मुझे लगता है उसका भी धियान रखा गया है कि पंदर बीस पंदे तरिक तक जो है जातर लोग अपने काम पे लोट आएं क्योंकि 26 नमबर से पहले महाराश के अंदर सरकार बनी थी तो 23 नमबर को काउंटिंग हो जाएगी और दो दिन के अंदर पूरी प्रक्रिया हो जाएगी वहीं जार कंड के अंदर जो है पांच जनवरी को पूरी प्रक्रिया कर ली थी तो मुझे रखता है कि उससे पहले य एलान किया गया है विपक्ष के लिए ये जरूर एक सवाल है क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर दो से तीन फेज होता तो जो उनकी रिजनल पार्टियां है खास करके शरत पवार हो या उद्धो ठाकरे हो वो ज्यादा मूव करते तो उन्हें ज्यादा बहतर रिजल्ट और म मांग थी जब इलेक्षन कमिशन यहां आया था तो प्रवीन उस दोरान शिशेना ने कहा था कि महाराष्ट में एक चरण में विदानसवा चुनाओं होने चाहिए क्योंकि सरकार को पता है कि अगर दो से तीन फेज हुए तो जो एंटीन कंबेंसी है उसका प्रशार प्रश सी और मराठा Odons कें जो एक 감 VC पैदा करने का लेकिन आज के समय में अब यह है कि एक फेज में चुनाओ करा करके एक समय कर दिया गया है जिस समय के दौरान मतलब एक महीने के समय का समय होगा इस एक महीने के समय में सभी पार्टियां अपना 288 सीटों पर हर तरीके के प्रैत्त कर लें उसके बाद चुनाओं होगा लेकिन आज के समय जैसे ही इलेक्शन अनाउंस हुआ वैसे ही देवेंदर फढण नविस ने ट्वीट किया और कहा कि आज से संखनात उसका जिस तरीके से प्रभाव है या दूसरे तमाम सारी सरकारी योजनाओं का जो प्रभाव हुआ उसके बल पर फिर से सरकार में सत्ता में वापसी करेंगे तो निस्यत आज के बाद से अब लोगों को लोगों ने जो ढ़ाई साल काम किया है या विपक्ष जो ढ़ाई सा सरकार को लगातार यह कह रही थी कि करप्शन जादा बढ़ रहा है सरकार काम नहीं कर रही है हम जानते हैं कि महराज की सियासत सबसे दिल्चस सियासत रही है और यह पिछला वाला टेनियर तो बहुत ही उठापटक और पॉलिटिकल ड्रामस से भरपूर रहा है मदूकर आन देखे प्रविन जी अगर संचेप में बात की जाए तो धारखंड में और प्रक्यासित रूप से दो चरनों में चुनाओ कराया जा रहा है और इसका कारण दिन में भी जब हम बात कर रहे थे तो हम लोग उमीद यह किये थे कि तीन से चार चरन में होगा तीन तो जरूर हो भागौली की स्थिती जो है दूरियां कम हुई है तो ऐसे हालात में चुनाओ आयोग को लगा होगा कि दो फेज में पांच परमंडलों में चुनाओ कराया जा सकता है जहां तक बात है कि आज घोशना होनी थी इसका अंदाजा तत्तापक्ष को भी था और विपक्ष को भी इमंता विसोतर्मा जी थे उनकी अगवाई में जो है अंतिम रूप दिया गया चुनाओ प्रबंधन को दूसरी तरफ हेमन सुरेन ने अपनी कैबिनेट की अंतिम बैठक में अब अंतिम बैठक कहा जा सकता है क्योंकि अब तो बैठक होगी नहीं जो एक हजार रुपए मै करके पचीस सो रुपए कर दिया देखिये लगभग आधी आबादी जो है वो जारखन में वोटरों के रूप में है महिलाओं की ऐसे में जो ये मैया सम्मान योजना है ये हमन सुरेन ने बहुत पहले ही पासा फेका था लेकिन ये पासा थोड़ा छोटा था एक हजार का प पासा जो छोटा हमने प्रेका था उसको बड़ा करना जरूरी है कल कैबिनेट में उस पासे को बड़ा पासा उन्होंने कर दिया और पच्चिस सो रुपए दिसंबर मारे ये देखा कि महराष्ट की तरह ही जारखन जो है उसमें भी कम उठा पटक देखने को नहीं मिली है और चाहे चंपई सोरेन आपको याद होगा जब हिमन सोरेन बाहर आये थे तब हमारी आपकी खूब बात हुई थी चंपई सोरेन जो है उन्होंने काफी पकड़ बनाई थी संगटन पर लेकिन वही अचानक से चले गए एक बड़े जटके के तौर पर जारखन भी बड़ा दिल्चा से इस बार रहेगा